नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का नुजटी नेटवर्क के सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर आप हमें देख रहे हैं मैं हूँ अपढणा मौज़म और मेरे साथ है डॉक्टर राहूल बार्ष ने जो प्रोफेसर है नियुरो सर्जरी के आरेमल हॉस्पिटल सर बनुट्रहूर्जर मनुट्रों तो इसी चकर में मैंने बाई लिया एंड नाय ऑप्टेट फॉर सजरी और उसके बाद नूरो सर्जरी ऑप्ट किया अपमें सर्जरी वाज मैचने जब मैंने अमच्छा लू किया ग्राईजूएशं चालू किया मुझे असा लगता था मु जो खिलोडों को बहुत तोल मरोड कर खोल खाल किन के कल पूर्जे सब देखा करते थे अपड़ना ऐसा तो था कि खोल देता था बट बंद नहीं कर पाता था था अबड़ तिंग कि मेरा ना बच्पन में आई तिंग साल में छे मेना हॉस्पिटल में भीता था एक बीमारी दो बीमारी चलती रहती थी तो आई तिंग समाओ इन बैक अफ माइंड यह सब चीज सोच के मुझे लगा कि नहीं यार डॉक्टर बने और कुछ औरों की सिवा करें जब आप नीरो बिल्कुल सही का सी अमें जो हम सीरियल में देखते हैं मूवी में देखते हैं एक्चुली अमें लाइफ इस वैसी बिल्कुल भी नहीं होती एतनी लुकरेटिव एतनी हैपनिंग इस नोट लाइक दैट सी अनफॉचनेटली आवार पॉपुलेशन इस वरी हाई इंडिया क एंड डॉक्टर्स का पॉपुलेशन रेशियो इस वरी लेस तो एक डॉक्टर को कितने पेशन्स को केटर करना है इंडिया में एस कंपर तो युएस अकर आपन देखेंगे तो इसमें अकर एक दिन में मैं आपने 24 गंटे भी दूंगा तो भी वो कम पढ़ जाएंगे उसक किसको ज़्यादे जरूरत है किसको पहले देखें किसको थोड़ा टाइम दे सकते हैं या किसको हम बाद में भी कर सकते हैं ये चलेंगी जॉब होता है बट यह प्रोफेशन टीजिश एवरीटिंग सी वेन आपको लगता है कि मरीज आपका ठीक हो रहा है ठीको कि घर जाता होती है जो इस प्रोफेशन के लावा किसी प्रोफेशन में नहीं है एक कॉमन प्रसेप्शन भी होता है या आप इसे मित भी कह सकते है या स्टियोटाइप की जो आम लोग कहते ना कि फला डॉक्टर कर सजरी सजेस्ट कर रहा है इसका मतलब वो बस किसी तरह पैसा लूटन कोई आदमी आपको सजरी बόले गा रिस्क नहीं लेगा बोले गाना इस बटेर ँपरेट कि कल को कुछ होना जाए कुछ ऐसे होते हैं कि जो बोलते हैं कि नहीं आप देख सकते हो बट यू में सफर कॉंप्लिकेशन तो अगर कॉंप्लिकेशन हो गया तब आप बोलो कि रहें डॉक्टर आपने पहले सजरी क्यों नहीं करी तो आप इंसान की प्रवत्ति होती है हम वह सुनना चाहते हैं जो ड नियूरो सरजरी पर तो जो नियूरो सरजरी है वो क्या-क्या कवर करता है क्योंकि नियूरो से हम हमेशा सोचते हैं कि सिर्फ ब्रेन का जो है सिस्टम उसी को वह कवर करता है नियूरो सरजरी आपका ब्रेन कवर करता है स्पैनल कॉर्ट कवर करता है और इंफेक्ट जो निकलती हुए नर्स जिसको परिफोल नर्स बोलते हैं सब की सजरी होती है कई बार जो बैकेक के पेशन्स होते हैं जैसे मुझे भी क्रॉनिक बैकेक है तो मुझे भी सज्जेस्ट किया गया कि आप एक बार नियूरों में दिखा लीजिए फिर महां जाके मालूम पड़ता है क्या है जो हमारी लाइश्टाइल है जो हमारा प्रोफेशन्स है आज कल के हम लोग ना पॉस्चर कॉंशियस और हम लोग जो स्ट्रेस लेते हैं अपनी बॉड़ी को देते हैं तो समाव वेर अंटेर तो आपके बॉड़ी में हो गई एन अनफॉर्चुनेटली आपके स्प का उपरेशन होगा थे जिसके तुरू ठीक हो सकते हैं रेस्ट करेंगे तो भी आप ठीक कुछ डिस में आपको फायदा मिलता है और भी बहुत सारी टीमें अपर शर्जरी के आपको नहीं पड़ेगी हर डिस्क जरूर्य नहीं होती है यह आपको मानना है बेसिकली जी स्ट आजक़ हम देख रहे हैं कि हर चीज का एक रूट को निकलता है ईस्ट्रेस लोग बैठे बैठे उन्हें अटाक पड़ रहा है लोग सुसाइडल हो जा रहे हैं और इसकी पीछे बताया जा रहा है इस्ट्रेस है जी नियोरो साजरी में स्ट्रेस का एक डारेक्ट रिलेशन नहीं बड़ा है को ब्लड प्रेशा तो आपके ब्लिडिंग ने का चांचर होता है हम जिसको आम भासा में अग। क्यों को शॉर्ट निकलना परता है कि दोलग निकलने का लिद這邊 को बड़ांगी जिंदरेज्मेंट बगर भीtones New तो आपको मानसिक शारेरिक दोनों तरह से स्वस्त रखेगा. नीरो सर्जेन के पास हम कब जाए? जब हमें क्या दिक्कत हो? किस तरह से हम महसूस कर रहे हैं? आप वही एक है, जो हमें ठीक कर सकते हैं? देखें, नियूरो सर्जन के पास अगवान ना करें की भी जाना पड़े आपको, अबोवन क्या होता है कि बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं आपको, जैसे कि for example, आपको हातों में कभी पैरों में नमनस लगती है, या आपको लगता है कि मेरे हातों में कुछ कमजोरी आ गई है, या आपको मिर्गी के दौरे आते हैं, ठीक है, या आपकी याददाश में कुछ दिक्कत आती है, या एक, there is a famous story, कि there was a billionaire in US, unfortunately what happened कि उसने अपना सारा पैसा जुए में उड़ा दिया, and nobody could make out कि उसको क्या था, and जब उसका brain में scan कराए गया, तो he had a tumor, और tumor क्या था, वो उसक आता है, जो इसके decision making power होती है, तो कभी आपको लगता है कि आपको memory का problem आ रहा है, आपको decision making में कोई दिक्कत आ रही है, तो एक बार डॉक्टर से संपर्क जरूर करें, यहां पर आपने memory की भी बात करी, और speech का भी कहते हैं कि अगर speech पे problem हो रही है, आपको आप याद नही देखेंगे हम तो जो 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 ओल पेशेंट, ओल पर संजो होते हैं, से 70s, 80s, तो उसमें जो memory loss होता है, that is mostly a senile dementia, बोलते हैं कि जो एज एज रलेटेड लेटेड लॉस होता है, but if a young patient is having a memory loss, तो एक बार डॉक्टर से जरूर संपर करिएगा, डॉक्टर साब के फेस्ट अल्कोहलिक उनकी activities रहती है, तो इस में के लिए आप क्या कहेंगे? और दूसरी important चीज जो आप डिवाली आ रही है, आप लोग घर में lighting करते हैं, तो भाई आप लाइट लगाते हैं, उसके लिए आप एक preventive measure रखी है, अपने साथ में safely लगाएं क्योंकि इस टाइम में injuries बहुत कॉमन होती हैं, बहुत से लोग गिर के आते हैं, खाली में कली अपना द्यान रखें यही सब्सार जरूरी है, जी यह बात आपने बहुत बड़ी बात कही है, कि हमें लगता कि बहुत मामुली सी चोट है, लेकिन वो कितना हम पे असर डालेगी यह तो डॉक्टरी बता पाते हैं, एक और चीज दॉक्टर साब अगर हम यह बात करें कि सर बीमारियां शुरू हो जाएंगी, डाज रेली हापन, देखे मैं आपको एक चीज पताना चाहूंगा कि यह बहुत पुरानी है कि लोगों को लगता थे कि अगर ब्रेन में कुछ हो गया, तो अब मैं नहीं बचूंगा, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, मैं यूर बी सप्राइ रही है, आप लाइफ लॉंग नॉर्मल रहेंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगे आपको, बीच पे आपने जिक्र किया था मिर्गी का भी, मिर्गी को लेकर भी हम देखते हैं कि अलग लगताना का अंधिश्वास होता है, डॉक्टर के पास जाएंगे, लेकिन उसके लावा कभी कोई चम्डे का जूता सुंग भा रहा है, कभी कोई कुछ कर रहा है, तो क्या मिर्गी की पेशन्ट कभी ठीक नहीं हो पाते हैं, नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं है, यह थोड़ा सा माइथ है कि हमारे आज के देश में भी लोग मिर्गी जाड़फू को लाज कराना जरूरी है, अंदविश्वास हम देख रहे हैं कि समाज में एक तरफ साइंस इतना प्रोग्रेस कर रहा है, और उपर से अंदविश्वास अभी भी कहिना करें हमें पीछे पकड़े हुए है, खास्तोर पर अगर मधिपदेश, अतीजगर या जो रूरल एरिया कि नीडिया का बहुत बड़ा रोल है, जागरुकता फैलाने में, और आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि यह जागरुकता अगर हम अपने देश के अंदर, अंदरोनी इलाकों में लेकर जाएंगे, उनको पता ही नहीं है कि इस के लाज समभव है, जो आज से पच के अंदर एक पेशेंट बैठा हुआ है, वो वेट कर रहा है, अपि टरनाने का, लेकिन वहीं एक सादू आबा आते हैं, और वो कहते हैं नस का दर्द है, तो वो दवा कुछ मलते हैं, और वो जाड़ फूख करने लगते हैं, यह ऐसा बहुत ही कॉमन होता है, हमारे अभी कोई बार ऐसे पेशेंट आते हैं, ब्रेन में ट्यूमर है, उनको बोलो सरजरी करानी है, तो बोलेंगे नहीं, फला फला बाबा ने बोला है, कि मैं तुम को छे महीने में ठीक कर दूँगा, मैं तुम एक साल में ठीक कर दूँगा, इलाज कराते हैं वहाँ पर जब हमारे पास आते हैं, तो इस स्टेज में आते हैं कि इसमें अलाज संबब नहीं होता है, तो मेरा यही मानना है कि आप एक क्वालिफाइड डॉक्टर को दिखाए हैं, उसकी सलाल है, और कोई भी बीमारी जो होती है, जाड़ फूक इससे कभी भी ठीक नहीं होती है, इन फैक जॉ क्लास को आप केटर करते हैं, जो कहते हैं कि फला ने काया कि उस तारीक को ही ऑपरशन करवाना होगा, जी ऐसे भी बहुत सारे आते हैं, जो बताते हैं कि जो तिश्य हमने टाइम दिखाया है, उसने बोला यह महुरत है, तो मैं उनको यहीं बोलता हूं, मैंने का भाईअ, अगर आपको लगता है कि इस मुख्याने करना है करोगा नॉसरे पेशेन को हांडी नहीं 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 रही हो होगी तो सबसे पहले है. सबसे पीकले हैं, कानी है उक करता है। 믹र से कश Gates खड़क वहाइक आपको बı单 के टॉड़ा किसे कर बमकराइका है। प्रिपेरिंग है फिर्स्ट फॉल जो हम फेस करते हैं सबसे पहले जब हमारे पास पेशेंट आता है उसको उसके बिमारी के बाले डिस्क्लोस करना यही एक बहुत बड़ा उसके लिए सेट बैक होता है क्योंकि अज भी हम हम यह मानते हैं कि मेरे ब्रेन में कुछ हो गया तो मैं नहीं बचूंगा तो उसको समझाना फिर उसके परिवार वालों को समझाना तो यह एक बहुत बड़ा फेक्टर होता है जो ग्रैजुली जब पेशेंट होता है यह आमार पास ओपेडी में दिखाने आता है तो आपार्ट फ्रॉम सीग कि इसको क्या बिमारी है क्या ला करना है और इलाज समभव है डिप्रेशन की बात आपने यहां पर की आज कल हर तीसरा जो शक्स है वो डिप्रेश्ट महसूस करता है डिप्रेशन ऐसी चीज़े हो कि इस पर हम खुलकर बात कर रहे हैं और फेस्टिव डिप्रेशन यह भी मैंने कहीं एक टर्म पढ़ी है द करता है डिप्रेशन इसकों बोलते हैं ऐसा भी देखा जाता है आप सकैन कराई है तो आपको एक बड़ा सा ट्यूमर निकल के आएगा तो डिप्रेशन तो सभी के साथ होता है खुश रहे है जिन्दा दिल रहे है डिप्रेशन से आप बचे रहेंगे तो यह जिए करते हैं कि मेरे फादर को था मुझे हो गया ऐसे जनरली नहीं होता डिप्रेशन आपको तब घर करेगा जब आपके घर में आपके पास और कुछ करने को नहीं है आप खुश रहे है दोस्तों से मिलिए अपना दिन अच्छे से पास करिए डिप्रेशन आपके पास करता है हम जो फोन को सामने जुक के देखते हैं अबना तो आपका स्पाइन का गराजोली आप देखेंगे आपका करवेचर ना दीरे दीरे चेंज होना लगता है और उसके कारण जो आपको आपने सर्वाइकल सुना होगा सर्वाइकल की फ्रिक्वेंसी आजकल बढ़ती ज जाता है उसी के लिए करेंगे तो आपके हेल्थ के लिए अच्छा है जी अब आते हैं जरा कि आपके डॉक्टर बने की जर्नी पर बताए क्यों कि आप भुपाल से ही है कैसे जर्नी आपने पूरी पैता है कि कितना सपोर्ट कहां से मिला और अब फामली को टाइम दे पाते नगे महीं से मेरी सकूल इंग होई है फीर मैं भीबेस करने जबलपूर चला गया था था सब्साहित कृरा इसा करी है अगर आपको निरूसरज। तो निरोसेद्री में काम करना जरूरी है तो इस चकर में हम दिल्ली आ गए और एक बार दिल्ली में आए तो ऐसे फसे कि वापत जाई नहीं पाए अच्छा बट यह मेरा हैं कि अपना डेटार्मेंट में बोपाल से ही लूगा ओके बोपाल आता आपको याद बोपाल मुझे बहुत याद आता है और अभी आज भी कई भी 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 बोपाल चोड़िए एंपी चोड़िए आप 36 गड़के भी जो पेशेंट आते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा-दर सॉफ्ट कॉर्णर आई जाता है उनके लिए एंड जो बैस्ट पॉसिबल हो पाता है वह आज में उनके लिए करते हैं अच्छा अब एक और चीज आपने जो अपनी एजुकेशन की क्योंकि कहीं मैंने भी पढ़ा था कि जब खास सौर पर जब आपने बेस कर रहते हैं थर्ड एर में शाए थर्ड एर फॉर्ट यर होता है जब इसके चातरी खुड बहुत डिप्रेंज मैसूस करते हैं कि शायद को दवाओं के बार में इतना पढ़ रहे होते हैं ऐसा फेज आता है जी बिल्कुल आता है अमिन स्ट्रेस तो बहुत ज्यादा रहता है क्योंकि आपके पास 15-15 सब्जेक्ट होते हैं टाइम कम होता है एक का स्ट्रेस तो यह एक जर्णी है जो आपको निकलना एक आग का दरिया डूप के जाना है तो आप इसको निकल गेंगे आप तो आप एक अच्छा डॉक्टर बनेंगे और आप यू नो हाओ तो मैरेज स्ट्रेस बटर जी बहुत पेशेंट जो हैं इंडिया का रुक करते ह हैं और काफी अच्छा रिस्पॉंस मेलता है वहां की गवर्मेंट से भी और सब कुछ अच्छा मतला है में ठीक खुश हो कर जाते हैं किसी बिदा के नियुरो सर्जरी के बाद कितना जल्दी एक पेशेंट अपने नॉर्मल लाइफ का रुक कर पाता है मैं आपको बता हू किसी फीमेल को नियुरो सरजरी करवानी पढ़ी है तो उसके बाद वो वापस मदर हुट के तरफ जा सकती है या कुछ प्रकॉशन होते हैं या ताइम होता है प्रोसेस्ट नहीं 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 बिल्कुल जा सकती है वो अपना और इस में मैं आपको बताना जाहूंगो आपने बहुत अच्छा क्वेस्टन रेस किया है कि इंडिया में हमारे क्या होता है जो आजकल जो प्रेंग्नेंट लीडिस होती है हमाई गॉर्मेंट के प्रोग्राम से आयरन फोलीक एसेट के अच्छा कर आप नहीं खाई तो आपके बच्चे में विकार होने का चांसे बहुत जादा होते हैं इसको अपन बोलते हैं है है जो बिमारी थी यह वेरी कॉमन नहीं काते हैं किसी कि रीड की अटी में आप देखें के पीछे एक स्वैलिंग दिखाई देती हैं कि मैंनिंग अच्छी बात आपने गई डॉक्ट साब एक और चीज जो आज कल आटिस्म यह डू टू अवेर्नेस है कि हमें ज्यादा केसे दिखाई दे रहे हैं या यह पोस्त कोविड एरा है कि हम देख रहे हैं कि जो बच्चे हो रहे हैं कुछ प्रॉब्लम्स है या और आटिस्म को जी पहले भी था और आटिसम आज भी है ठीके ना थोड़ा सा मैं यह बोलूंगा कि जैसे से मेडिकल एडवांसमेंट होता है जैसे आसे टेक्नलोजी एडवांस होती है तो इनिशिल स्टेज में आपको आटिसम दिखाई देता है और यू कम तो हैर अब आटिसम में कुछ स़र्श अबैसर अब आटिसम तो क्या को ऐसा कोई केस हम जिसकस करना चाहेंगे हमारे साथ या इंसिदेंट सुनाना चाहेंगे आपको एक पेशेंट था मैं 1-8 साल भेंगॉल में काम किया था उसको किसी ने पॉइंट ब्लैंक से गोली मार दी थी, तो वो पूरा गोली जो थी, उसके दिमाग यहां कनपटी की उपर से होती होई, छोटे-छोटे टुकड़े थे उसके वो पूरे ब्रेन में और दूसी तरफ से बाहर निकल गई थी, तो कुछ काफी बड़ा इससा गोल गया देखा हम मैंने, मैंने उसको बोला कि आपका उपरेशन करना पड़ेगा, बड़ आपके बचने को घर वाले जो उसके लेकर आया थे, बचने के चांसे कम है, तो घर वाले ने बोला, अगर एक परशन भी चांस है तो आप प्लीस करिये, तो मैंने का ठीक है, और हमने इसका उपरेशन किया, और I think करीब दस से बारा घंट इसका उपरेशन चला था, और गोली बोली उसकी निकाल दे गई हमने, and luckily, I must say, by God's grace, he has an unevenful recovery, और 7th to 10th day में वो अपना डिश्चार्ज हो के घर चला गया, और यह मैं आपको बता रहा हूं, दस साल पुरानी बात है, और आज मेर पास आता है वो, मुझे दिखाने के लिए, वो बेंगॉल से आज दिली आता हूं, पॉइंट ब्लांक, अविश्वस्ती है यह, डॉक्टर साब एक और चीज इस तरह से आपने कहा कि 24-24 घंटे भी सर्जरी करनी पड़ती है, तो एक डॉक्टर कैसे तायार करत है खुदको, और आप कैसे आप रह पाते हैं, मतलब कि जाकर 24 घंटे ऑपरेशन करना, आपने भी बोला था ना कि MBBS में जब आप पड़ते हैं, स्ट्रेस आता है, तो यह आपकी इनिशियल जर्णी होती है, स्ट्रेस मेनेजमेंट की, इस हाव यह ग्रूम अप तो बेकाम स्ट्रेस मेनेजमेंट होता है, जो आपका वर्क वो होता है, जो सपोर्ट होता है, सीनियर्स का, जो जूनियर्स का सपोर्ट होता है, उसके चलते हैं, आप सारे बाधाओ को पार कर लेते हो, और 24 घंटे सर्जरी करना, नीरो सर्जरी कुछ ऐसी भी होती है, जो अठा-ठा- करते हैं। एक पूछन में पूछना चाहूंगे आप से कभी ऐसा हो कि आपने बहुत टाइम दिया हो कि सर्जरी को और आप उस पेशेंट को नहीं बचा पाए। इस सभी होता है और मैं आपको पन्टारिता दू है इसा होता है और मैं आपको बता होता है कई बार ये भी होता है कि आप ये जल भर्री करते हैं आपको समझ में आ जाता है कि सब थीक है की बारा ऑपे area special California अ आप देख थे हैं कि operation के बाद रहता है आप उसका तो और," बहुँब मैं करें हैं और र Meine खुड़र गजों राउना सब्सक्राइब करें दूज राउना देविट तो हमें रह Battle Pat sentence UTrud तो राउना बाउना सएह का हूं हुआ क मैं उसमालिन सब्सक्राणिय। सब्सक्राइब झालों हें वड़ यिद्य को थे मुखिक्नट थेस अटार सालर टा मुख जोड़ कने लोगरौ के चाहं Ugh जोडलों पुल्य करती। पार्व किंजस्ट यहां पाल के सुछेद बीजर फेलां जौब सालर को सुछ nisla तो केस टॅडी पहोंगे जनरली में रैफर केसी आते हैं जो बहार से रैफर होगे आते हैं जो गहीं आप इलाज नहीं रहा होता है यह जो ऐसे होते हैं जो एक सवाल की जब जो वो आगे पेशन लेटा हुआ है और आपने उसकी बॉडी ऑपन की वह आप यह आप यह आप यह पर अपर इंटरेस्टिंग मात पताना चाहूंगा तो आजकल हम जो कुछ सर्जुरी करते हैं उसमें पेशन्ट अवेक होता है हम उसके बरें को अपरेशन कर रहे होते हैं इसको पेशेंट को बोलेंके अपना भाथ तो अपना हाथ आता है। कि आपना पैर था पैर हुलाता है। तो इससे इसेंट इन्टरेस्टिंग दॉट वी आरग्टे रोग्डदू उड़ेश क्यों रखते हैं। मुणने बिखनका। आपका थियु कहते है ओे भी कि उिग में लिए प्रश्कनीश पी फिल नहीं है। लोगों, इत्स प्रेवल्स किना पंद राओं गो ही पाएं सेवेखे listened to a अभिण देस्फटर नहीं उठें सब्सेट और परफिर थो पेंसने होताअ कि करने का इस सब्सक्राइब. M.E.L.E. हैं, उन्होंने अपनी देहिदान करने का फैसला लिया। अभी भी हम कितना भी आगे चलेंगे हैं साइन्स की बात करते हैं, लेकिन लोग अभी कम आगे आपाते हैं कि जो अपने body organs donate करने को तयार होंगे how do you see this thing see India मैं मैं आपको बोलूंगा I work in many hospitals जो काफी मरीज जो बचाए जा सकते हैं वो just because इसलिए नहीं बचा पाते हैं क्योंकि आपके पास organs नहीं है तो आजकल आप hospital में जाएए अलग से organ donation team होती है they motivate the family members दो बड़ा difficult होता है family members के लिए कि हम कैसे अपने organs दे दें बट मेरी सभी से request रहती है कि please donate करिये आपका तो चला गया बट आप पास ती छे जिंदिगी आप बचा सकते हैं लिवर आपका यह जाग रुकता आएगी आप से उन रोदे आप भी अफल आई है organ donation के लिए government काफी काम कर रही है और बहुत ज़रूरी है organ donation रॉक्टर से जब आप आए होंगे इस field में और अब जब आप established है settled हैं तो आपने जो इंडियन medical जर्नी दे दिख रहे हैं वह किस सरा से आप देख रहे हैं कितना हम आगे निकल चुके हैं और क्या कुछ करने के में ज़रूरत है देखिए मैं आपको बताऊंगा कि जैसे ऐसे साल निकलते जा रहे हैं जो आपको ब्रेन खोले का चेथ है वह बड़े चोटा था चला जा रहा है पहले अगर मैं इतना बड़े मतलब से पांच बार पांच सेंटीमेटर का ब्रेन कोलता था तो आज का सब चीज एंडोस्कोप से हो रही है एक जो आपका 25 पाई से 50 पाई सा कोई होता है आप उतने चेथ से अज़िए आप शर्जरी आप शर्जरी आप शर्जरी के ओपनिंग चोटी करते जा रहे हो और यू अज़िए बेटर रिजर्ट्स प्काई आप टेकनलोजी अज़िए अज़िए इतनी अड्वांस हो गई है आप पेशेंट्स को सपोर्ट जो आपको मिलती है वह बहुत अज़िए और मेडिकल स्टूडेंट्स को कुछ आप अड्वाइस करना चाहें मेडिकल स्टूडेंट्स को मैं यहीं आप अच्छे से पढ़ाई करिये और अब तो मिल्ब अच्छी बात है कि एंपी में भी काफी ज्यादे अड्वांसमेंट हो गया मैं देखा ऐसा है मेड अज़िए और गट फिलिंग जो बनना चाहते है हर डॉक्टर अपने आप में एक अलब गॉड तो नहीं बोलूँगा मैं बगवान का रूपी होता है लेकिन उमीद होता है और जो आपको लगता है उसमें काम करिये एक्सल करिया इमांदारी से काम करिये रिजल्ट आपको अपने आप में लेगा एक आखरी सवाल आपसे क्योंकि दिवाली नजदीक है दिवाली से पहले आपने का समलके में काम करना होगा अल्कोहॉल में लोग ना रहें और किस तरह से अपने आपको बचा सकते हैं से लिए कुछ कहना चाहिए और कोई भी हाइट पे काम इतना ब है गया कि हाँ जो क्योंकि हम देखी रहें कि क्या चल रहा है बिल्कुल पॉल्यूशन से ऐस सच आप बोलो कि क्या निरो सर्जरी होती है को डारेक्ट को रेलेशन नहीं है बाट पॉल्यूशन में आपको दिखाई कम देता है आपने दिली में देखा हुआ कि इतना है बाट था हुआ हैंग